हाय फ्रेंड, dasplumbingwork में स्वागतम। आज मैं सिखाने वाला हूँ कैसे pump फिटिंग किया जाता है water pump, ठीक है। पहले तो water pump का हम लोग अनबॉक्सिंग कर रहे हैं, फिर जो सील होता है ऊपर साइड में, उस सील को हम लोग कटिंग कर रहे हैं। देखिए, और रबड़ का सील होता है, उसको कटिंग करके बाहर निकलना होता है, नहीं तो पानी नहीं फ्लो करेगा, ठीक है। ज़रूरी है सील को पहले कटिंग करके खोल लेना के लिए। फिर हम लोग जो एम टी ए है एक इंच का, वो एक इंच का एम टी ए हम लोग teflon टेप लगा के उसमें सॉल्वेंट सीमेंट दे कर उसको टाइट कर लेना है, ठीक है। देखिए कैसे टाइट करते हैं हम लोग उसको अच्छे तरीके से teflon टेप दे के, ठीक है। अभी उसमें हम लोग सॉल्वेंट सीमेंट दे, दे के बढ़िया तरीके से रेंच से टाइट करेंगे। देखिए रेंच से बढ़िया तरीके से टाइट देना है, खूब ज़्यादा भी नहीं देना है, नहीं तो pump का जो बेस है वो टूट जाएगा, ठीक है। देखिए हम लोग खूब ज़्यादा भी नहीं दे रहे और खूब आस अभी, अभी हम लोग दूसरा एम टी ए लगाएंगे एक इंच का, जो सेक्शन में जाएगा pump का, ठीक है। उसमें बढ़िया तरीके से भी teflon लगा रहे हैं। देखिए teflon टेप लगाने के बाद फिर हम लोग उसमें सॉल्वेंट सीमेंट देंगे। ये वाला जो लग रहा है ये सेक्शन वाला का लग रहा है, ये वाला हम लोग का pump का जो सेक्शन होता है वही है। या इससे pump, pump ऑन होगा तो यह से पानी खींचेगा और ऊपर तरफ जो है उसमें पानी को फेंकेगा, ठीक है। अभी देखिए ये वाला जो पीस हो रहा है, ये वाला वही पानी फेंकने के लिए उसमें एगो टी लगाएंगे हम लोग शॉर्ट पीस देकर। अभी छोटा शॉर्ट पीस देंगे हम लोग। देखिए छोटा शॉर्ट पीस अभी कटिंग हो रहा है। इसमें अभी हम लोग एक इंच का टी लगाएंगे। देखिए अच्छा तरीके से सॉल्वेंट सीमेंट देकर। देखिए ये वाला टी लग गया है। फिर इसके हम लोग एगो शॉर्ट पीस काट लेंगे। देखिए फिर टी में एगो लगा शॉर्ट पीस देकर उसको कटिंग करके यहाँ पे एगो यूनियन देंगे हम लोग, जो pump को कोई दिक्कत होगी तो खोलने में सुविधा होगा, उसीलिए दो गो लाइन में सेक्शन में एगो और जो पानी फेंकेगा उस, उस लाइन में, दोनों लाइन में हम लोग दो गो यूनियन देंगे।
देखिए अभी नीचे वाला मैं यूनियन दे रहा हूँ। यूनियन देने के बाद फिर हम लोग जो ऊपर वाला टी लगाया है उसी में एगो एयर पासिंग का लाइन करेंगे, ठीक है। देख लीजिए अभी उसमें एगो हम लोग छोटा शॉर्ट पीस देंगे। शॉर्ट पीस देकर जो एक इंच बाय हाफ इंच का, एक इंच बाय पौने इंच जो होता है उसी का एगो ब्रास एफ टी लगाएंगे उसमें, ठीक है। ब्रास एफ टी ए में एगो प्लग कर देंगे ऊपर में पानी देने के लिए, एयर पास होगा वहाँ से। कभी भी पानी का, पानी नहीं उठ रहा है pump से, तब इसमें खोल के प्लग को खोल के पानी देना होगा, ठीक है। video achcha Lage तो सब्सक्राइब।